हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज के वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि हम जैसे किसी को कॉल करते हैं और कॉल करने के दौरान दोस्तों हमें जो है चाहे वो वीडियो कॉल करते हैं चाहे वो ऑडियो कॉल करते हैं, लेकिन can not call this user due to his her policy privacy settings standard S M S rates में अप्लाई। सो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, लेकिन यहाँ पर आज के वीडियो के ऊपर मैं भी आपको बताऊंगा कि आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि प्राइवेसी सेटिंग में जाके आपको जब ये ऑप्शन मिलेगा और वहां पर आप इसको सेटिंग को किस तरह से सही कर सकते हो, लेकिन कुछ लोगों को यहां पर जब पता नहीं चल रहा है तो आज के वीडियो के ऊपर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप इसको कैसे सॉल्व कर पाओगे। तो दोस्तों यहां पर नीचे आपको इन्वाइट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, तो आप उसको इन्वाइट भी कर सकते हैं। लेकिन फिर भी दोस्तों हमें इसको सॉल्व करने के लिए हमें आना होगा बैक। बैक आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको करना इतना है, आपने दोस्तों प्ले स्टोर से जाके आपने ईमो सर्च करना है और जैसे आप ईमो को सर्च करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको जो है अपडेट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। प्ले स्टोर पर आपने इसको जो है अपडेट कर लेना है। अपडेट करेंगे जो भी लेटेस्ट फीचर्स वगैरह होंगे वो आपकी ईमो पर ला दिए जाएंगे, जिससे दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व करने में भी और भी आसानी हो जाएगी। उसके बाद आपको करना इतना होगा, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाओगे यहाँ पर आपको जो है ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आप सर्च कीजिएगा ईमो। जैसे सर्च करोगे इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जैसे क्लिक करते हो अब यहाँ पर दोस्तों ऐप परमिशंस के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों आपको जो वो ऑडियो और वीडियो यानी कि आपको कैमरे का आइकन और यहाँ पर आपको एक फ़ोन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इन लोकेशन को ऐप परमिशंस को आपने अलाउ कर देना। ये दो मेन है जिनको आपने अलाउ ज़रूर करना है और बाकी दूसरी भी मेन है, लेकिन जो मैंने अलाउ कर रखी है ये सभी के सभी जो है मेन है, आप इनमें से कोई भी जो है छोड़िएगा मत। उसके बाद आपने यहाँ से आ जाना है बैक। बैक आने के बाद फिर आपने करना क्या है कि ईमो ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ से आ जाना है बैक। बैक आने के बाद फिर आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे काफ़ी ज़्यादा, लेकिन नीचे आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा कॉल का, लेकिन साथ में अगर देखोगे नो बॉडी लिखा हुआ है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अगर एवरीवन भी लिखा होगा तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं, अगर तो दोस्तों आपने इसको नो बॉडी कर रखा है या कस्टम कर रखा है या माई कॉन्टैक्ट्स कर रखा है तो आपने इसको एवरीवन कर देना। उसके बाद दोस्तों अगर तब भी ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो फिर आपने करना क्या है, यहाँ से दोस्तों आपको ईमो एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में जाके ओपन करना है। यहाँ से आपको इसको अनइंस्टॉल कर देना है और दोबारा से इसको इंस्टॉल करना है और अपना अकाउंट बनाना है और दोबारा से जब आप, आप उसको कॉल करोगे आपकी प्रॉब्लम वैसे ही सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।